तो ये रक्षाबंधन नब्बे साल बाद आया है। ये मैं आपको बता दूं, इसमें पांच बड़े योग भी बने हुए हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग, बुधादित्य योग, शुक्रादित्य योग, यश योग। तो ये पांच बड़े योग भी हैं। तो पहले बता दूं कि एक बत्तीस के बाद बहनें अगर राखी बांधेंगी तो बड़ा शुभ योग है। आज का दिन विशेष खास है। अब बात कर लेते हैं भद्रा के बारे में। तो शनि की बहन है भद्रा और उदंडता के लिए उनको माना जाता है। तो उदंडता, विघ्न डालना, अमंगल करना इनकी नीति है। तो इसलिए भगवान ने, ब्रह्मा ने इनको बब, बालव और कौलव जो करण है उसके अंत में इनको निवास दिया है। तो बब, बालव, कौलव जब भी करण आते हैं तो उसके अंत में भद्रा आती ही आती है। और भद्रा को हम चाहे होम करें, चाहे हम जो कोई पर्व मनाएं, खासकर होली और हमारा रक्षाबंधन, इसमें हमें भद्रा को बिल्कुल इग्नोर करना होता है, निषेध है इस, इस, इन कार्यों के लिए।
ठीक है, ठीक है। शास्त्री जी आप बताएं।
जी, मैं ये कहना चाहता हूं कि आप ये महापर्व को सुख शांति से मनाएं और इसमें एक इकतीस से लेकर के रात को नौ बज के छह मिनट तक जो लग्न है, मुहूर्त है, उसका प्रतिपालन करें। शास्त्र मत सर्वोपरि है, लेकिन भद्रा के मत में ना जाएं। भद्रा मृत लोक में नहीं है, इसलिए भद्रा का कोई दोष नहीं लिया गया है। भद्रा पताल लोक में है, पताल लोकवासी के भद्रा का दोष माना जाएगा। ये श्रावणी महापर्व है, खूब आराम से जिस तरह माँ लक्ष्मी ने राजा बलि को पताल लोक में जाकर के येन बंधु बलि राजा दानिंद्रो महाबला तेन त्वाम प्रतिबंधनामि रक्षे माचल माचला, ये मंत्र के द्वारा रक्षा सूत बांधी थी और भगवान श्री हरि नारायण को पताल लोक में बलि के द्वार पे द्वारपाल थे, उनको वहां से मुक्त करा के लेके आई थी। हर भाई को खाली हाथ में हाथी नहीं बनवाना चाहिए। जब भी रक्षा सूत बनवाएं अपने सामर्थ्य शक्ति के अनुसार बहन को कुछ दान दे, आभूषण, अलंकार, वस्त्र, मिष्ठान जो भी है, इसकी कोई सीमा नहीं है।
जी।
बल्कि बहन जो है एक राष्ट्र के भी कामना करती है, एक सत्य सनातन हिंदू के कर्तव्य को पालन करते हुए हमारा भाई निरोग के साथ धनवान बने, कृतिवान बने, बुद्धिमान बने, उसका मान सम्मान सदैव बना रहे, दोनों घर खुशी रहे, ससुराल भी खुशी रहे, मायका भी खुशी रहे।
जी।
कन्या का जो जीवन है दो घरों के लिए होता है। ओस की बूंद होती हैं बेटियां, जरा भी दर्द हो तो रोती हैं बेटियां।
बिल्कुल।
बेटा एक कुल के लाज को ढोता है, दो दो कुल के लाज को ढोती हैं बेटियां। दोनों वंश के प्रतिपालन करने के लिए कन्या का जन्म होता है।
बिल्कुल।
जो श्रावणी पर्व में जाकर के अपने भैया को, चाहे भैया बॉर्डर पे हो, चाहे भैया नेता हो, अभिनेता हो, कोई भी हो, उसको जाके इसकी कामना करती रहती है।
जी बिल्कुल।
जी।
और साथ साथ अब, अब आप दोनों ने ये, ये तो बता ही दिया है कि मुहूर्त जो है वो एक डेढ़ बजे के बाद का है, वो हम लगातार स्क्रीन पर अपने दिखा भी रहे हैं कि शुभ मुहूर्त कौन सा हो सकता है। लेकिन साथ साथ हमारे दर्शकों को यह भी बताएं कि राखी बांधने के लिए जो है आ, क्या किसी तरह के मंत्र का जाप किया जाता है या क्या कुछ तरीका अपनाया जाए जिससे कि जो है शुभ फलाफल भाई बहन दोनों को मिल पाए। जोशी जी।
देखिए, इनके रक्षा सूत्र का एक मंत्र होता है, ये न बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबला तेन त्वाम प्रतिबदनामी रक्षे माचल माचल। ये मंत्र का होता है इसका। लेकिन बहनें अगर ये मंत्र ना भी कर पाएँ तो सबसे पहले आपको थाली ले लेनी चाहिए। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि आज के दिन काला भूरा रंग के कपड़े ना भाई को पहनने चाहिए ना बहनों को पहननी चाहिए। भद्रा का कलर होता है काला, भूला, भूरा और नीला, तो भद्रा का बिल्कुल भी कलर ना ले, चाहे आप किसी भी समय राखी बांधे, लेकिन भद्रा का कपड़ा बिल्कुल ना पहने।
जी।
दूसरा, भाई जब भी थाली जरूर ले ले, थाली के अंदर नारियल डाल दे, थोड़ा चावल, हल्दी होनी चाहिए उसके अंदर, उसके अंदर कलावा होना चाहिए, एक दीपा दीपक होना चाहिए, तो और थोड़ा मिष्ठान होना चाहिए, तो ये आपकी थाली के अंदर होना चाहिए। जब भी आप आ, भाई को राखी बांधे तो भाई का जो मुंह होना चाहिए वो पूरब और उत्तर की तरफ होना चाहिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आप नारियल है तो नारियल नारियल भी आपके उसमें है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि थोड़ा सा पानी ले लीजिए और थोड़ा सा आप सबसे पहले आचमन कर लीजिए, थोड़ा सा आपको भाई के ऊपर डालना है पानी।
जी।
उसके बाद आपको मंत्र अगर आपको नहीं भी आता है, शरो मंगल मांगल्य शिवे सर्वार्थ साधिके शरणे त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते, गायत्री मंत्र आता है, वो भी नहीं आता, ओम दुम दुर्गाय नमः, ओम गंगणपते नमः, ओम वक्रतुंडाय हुम, ओम नमः शिवाय, कोई तो मंत्र बहनों को आता ही होगा, तो वो मंत्र आपको करना है और भाई को राखी बांधनी है।
जी।
लेकिन विशेष मुहूर्त के अंदर जो मुहूर्त हम आपको बता रहे हैं, आपको भ्रम में पड़ने की जरूरत नहीं है।
जी। ठीक है,
एक बज के बत्तीस मिनट के बाद से रात्रि के नौ बज के बीस मिनट तक आप कभी भी राखी बांध दें, अति उत्तम रहेगा।
ठीक है
आज पांच योग है और नब्बे साल बाद ये दिन आया है, तो आप जरूर राखी बांधें।
जी, ठीक है। शास्त्री जी।
जी, एक मंत्र लिया गया, तदेव लग्नम सुदिनम तदेव ताराबलम चंद्रबलम तदेव विद्याबलम देवबलम तदेव लक्ष्मीपते तिंग स्मरामि। जो भी कार्य करे वो मंगलमय हो जाए। लग्न हो, मुहूर्त हो, काल हो, नक्षत्र हो, योग हो, तिथि हो, वार हो, इससे गणपति का कामना किया गया है। आज सावन के पावन महीना का पूर्णिमा तिथि है, पूर्णा माना गया है इस तिथि को, और सोमवार दिन है। पूरा महीना लोग महादेव के पूजन की है और श्रावणी पर्व सब मना रहे हैं। इस परंपरा को अनादिकाल से मनाया गया है। यहाँ तक कि माँ लक्ष्मी खुद मना करके संसार में एक प्रमाण संसार में सबको दी है। आप किसी मंत्र को जपें, ओम नमः शिवाय पंचाक्षर मंत्र है, हर व्यक्ति को आता है, इसको जपना चाहिए। और केसर का तिलक और अक्षत भैया के मस्तक पे लगाएं। केसर भगवान श्री हरि नारायण को बड़ा प्रिय है और अक्षत लगाने से कभी क्षय नहीं होता, यानी उसका कोई नुकसान नहीं होता। और मिष्टान जरूर खिलाएं, चाहे लड्डू हो चाहे मोदक हो, चाहे कोई मिठाई हो, और साथ में आरती उतारने से भैया का जीवन आर्त रूपी, दुख रूपी, संकट रूपी में कभी नहीं पड़ता है। उस आर्त को आरती के भाव से हरण कर दिया जाता है। जो बहन भैया की आरती उतारती है और जोड़े से भी राखी बांधे, भाभी को भी बिठा करके बांधे, संभव हो तो।
जी।
जो कन्या राखी बांधती है वो भगवान को बांधती है, देवताओं के राखी बांधे, गणपति से लेके भगवान शिव, सबको रक्षाबंधन बांधना चाहिए, करना चाहिए। बिहार इत्यादि परंपरा में कहीं पूर्वोत्तर में जाए तो ब्राह्मण लोग ऐसे जजमान को राखी बांधते हैं, मंगल के कामना किया जाता है। तो ये पावन पर्व है, इस पे जो मुहूर्त आप ले रहे हैं ले लीजिए, बल्कि भद्रा के कारण मन में भ्रांति ना रखें, भद्रा का कोई दोष नहीं रहेगा।
जी। ठीक है। जी। जोशी जी, अगर मान लीजिए कि कोई ऐसे भाई बहन हो जिनके पास समय की बंदिश हो और ऐसी स्थिति आए कि उनको डेढ़ बजे से पहले ही राखी बांधने की, की जरूरत पड़ जाए, तो इसके लिए क्या कोई उपाय भी किए जा सकते हैं कि किसी तरह का कोई उपाय करके जो है, सामान्य उपाय करके जो है राखी बांधी जा सकती है?
देखिए, भद्रा का पुच्छ काल के अंदर बात की गई है, तो सबसे अच्छा यही है कि अगर किसी को राखी बांधनी है तो साढ़े नौ से साढ़े दस बजे जो भद्रा का कि पूंछ रहेगी, पूंछ के अंदर आप राखी बांध सकते हैं। यदि आप फौज के अंदर है, आपको जल्दीबाजी में करना है, तो सबसे अच्छा यही है कि आप इष्ट देव का नाम ले लें, ठीक है ना, आप शिव का नाम ले लें, ब्रह्मा विष्णु का, का नाम ले लें। ओम सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धनधान्यम सुतान्वितो मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशय। आप इष्ट देव के नाम की पहले राखी बांध दें, एक दो राखी लेनी पड़ेगी अगर आपको इमरजेंसी में करनी है।
जी। जी।
एक इष्ट देव के नाम की राखी बांध दे, आप भगवान के मंदिर में रख दें, उसके बाद आप भाई को बांध सकते हैं, भाई को दे सकते हैं, तो उससे अनिष्ट नहीं होने वाला।
ठीक है। जी। ठीक है। जी।
आप इस तरह के प्रयोग भी कर सकते हैं।
चलिए, बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे जी।
राजा को दोष नहीं लगता है, राजा कभी भी कोई काम कर सकता है, उसको कोई दोष ज्योतिष में नहीं लिया गया है।
ठीक है।
संत ब्राह्मण इत्यादि गुरुजन को दोष नहीं लगता है। आप गणपति के नाम स्मरण करते हुए महापर्व को मनाएं, सबके लिए मंगल के दाता और मंगल के कारक के देवता बनते हैं।
जी, बहुत शुक्रिया जोशी जी और शास्त्री जी आपका Zee News के दर्शकों को राखी के बारे में ये जानकारी देने के लिए।
Zee News.